Rajesh law centre में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग अपकृत्य विधि पर अपकृत्य एवं अपराध, अपकृत्य एवं संविदा भंग, अपकृत्य एवं न्यास में अंतर समझेंगे। ये भी अंतर काफ़ी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। मुख्य परीक्षा में अक्सर पूछा जाता है, यहाँ से प्रारंभिक परीक्षा में भी कभी-कभी प्रश्न पूछ लिया जाता है, लेकिन मुख्य परीक्षा में अक्सर यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है कि अंतर क्या है दोनों में। तो अपकृत्य एवं अपराध में अंतर हम लोग समझते हैं। जैसा कि अपकृत्य की परिभाषा दूसरे वीडियो में बताया जा चुका है। ओवरऑल पूरे अपकृत्य को मैंने पहले भाग में समझाया है कायदे से उसको, ठीक है, सैद्धांतिक पक्ष को, व्यवहारिक पक्ष को। अब उसी पे स्टेप बाय स्टेप वीडियो बनाए जा रहे हैं। दूसरा भाग अपकृत्य की परिभाषा से जुड़ा हुआ है, तीसरा भाग अंतर से जुड़ा हुआ है, चौथा भाग जो होगा इसका, ठीक है, उसमें बताया जाएगा आपको कि अपकृत्य में जो है कब क्षतिपूर्ति होनी चाहिए, यानी कब क्षति होना चाहिए, कब हानि होना चाहिए। यानी जैसे दो शब्द होते हैं ना कि बिना क्षति के हानि, बिना हानि के क्षति, तो इसका क्या मतलब है, यानी sine damnum injuria, damnum sine injuria, इसका क्या मतलब होता है। बहुत महत्वपूर्ण मैक्सिम है और इस पे हमें काफ़ी केस ला पढ़ना पड़ेगा। तो केस ला की शुरुआत चौथे वीडियो से शुरू हो जाएगा। आप लोग चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, लाइक शेयर कमेंट करते रहिए, ठीक है। उसके बाद आप वीडियो को जरूर देखिए और सीरियल से देखिए। नहीं समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट लिख दो, सर ये बात समझ में नहीं आई दोबारा बता दीजिए। और अगर कोई राय अपनी देना चाहते हो कि किसी और टॉपिक पे वीडियो बनाया जाए तो वो राय भी आप अपने वीडियो के माध्यम से, वो कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। दूसरी सबसे अच्छी खुशखबरी आप लोगों के लिए ये है कि ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों क्लास लगातार संचालित की जा रही है हमारी, ठीक है। दोनों क्लासें ऑनलाइन ऑफलाइन क्लास आप लोगों के लिए उपलब्ध है। अगर आप ऑनलाइन या ऑफलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस संपर्क सूत्र पर संपर्क करिए, ठीक है, और आप तुरंत अपनी आवश्यकता अनुसार अपनी क्लास को ज्वाइन करके अधिक से अधिक लाभ उठाइए। तो आइए हम लोग देखते हैं अपकृत्य एवं अपराध में क्या अंतर है, ठीक है। यहाँ मैंने कुछ सिमिलरिटीज लिखी हैं, दोनों में समानताएं, क्योंकि क्योंकि बहुत बारीक अंतर, ठीक है, मिलेगा आपको, क्योंकि बिल्कुल दोनों में एग्जैक्ट 36 का आंकड़ा नहीं कर सकते हैं, बहुत सारी सिमिलरिटीज भी हैं, समानताएं भी हैं दोनों में। हाँ, एक चीज जरूर ध्यान रखिए कि अपकृत्य और अपराध और संविदा भंग ये सब कभी प्राचीन काल में एक ही माने जाते थे, दोनों में अलग-अलग अंतर तीनों में नहीं थे। वही अपकृत्य था, वही अपराध था, वही संविदा भंग था, सबके लिए वही उपचारी कोड़ा मारना, ठीक है, पैसे की वसूली करना, यही उपचार के रूप में होता था।
लेकिन जैसे जैसे मानव सभ्यता विकसित होती गई, इसमें अंतर किया गया, ठीक है। अपराध केवल उन्हीं कार्यों को माना गया जिसमें हमारा मस्तिष्क भी इन्वॉल्व हो, जिसको मेंसरिया हम कहते हैं, दुराशय, यानी दुराशय युक्त कार्य ही अपराध की श्रेणी में आएंगे। ऐसे कार्य जो दुराशय के साथ ना किए गए हों उनको अपराध की श्रेणी से बाहर रखा गया है, ठीक है। हाँ, इसके भी कुछ एक्सेप्शन आपको मिलेंगे, लेकिन जनरल नियम यह है कि दुराशय युक्त कार्य होना चाहिए तभी वो आपराधिक दायित्व की श्रेणी में आएगा, अन्यथा आपराधिक दायित्व की श्रेणी में नहीं आएगा। तो आइए देखते हैं सबसे दोनों में सिमिलरिटी क्या है। दोनों में दोनों ही विधि द्वारा नियत कर्तव्य भंग होते हैं। जाहिर सी बात है, उसमें भी विधि ने नियत किया है कि आप किसी की संपत्ति चुराएंगे नहीं, किसी की संपत्ति लाएंगे नहीं, किसी को मारेंगे नहीं, गाली नहीं देंगे, अपमानित नहीं करेंगे, रेप नहीं करेंगे, राजद्रोह नहीं करेंगे, सब विधि ने नियत किया है। विधि द्वारा नियत कर्तव्य भंग होता है। अपकृत्य में भी यही है, ठीक है, अपकृत्य में भी यही है। हाँ, बस अंतर ये हो जाता है कि अपकृत्य में स्पष्ट तौर से नहीं लिखा गया है, लेकिन अपराध के लिए ये आवश्यक होता है कि केवल वही कार्य अपराध माना जाएगा जिसको पर्टिकुलर किसी कानून में लिखा गया हो कि ये कार्य करना अपराध है, अन्यथा नहीं। लेकिन अपकृत्य में हर उपेक्षापूर्ण कार्य आपके लगभग लगभग अपकृत्य क्रिएट कर देगा, वहां पे आपका जो है टार्टियस लायबिलिटी बन जाएगी। दूसरा सिमिलरिटी ये है, दूसरी समानता ये कि दोनों ही जनवर्ग के प्रति होते हैं। जाहिर सी बात है, दोनों ही समाज के प्रति होने वाले अपराध हैं, दोनों में व्यक्ति विशेष प्रभावित ना होकर सामान्यतः समाज प्रभावित होता है, चाहे अपकृत्य हो चाहे वो यानी जनवर्ग के प्रति तो लोगों के प्रति होता है। अंतर क्या है? अंतर में मैंने अप, अपकृत्य का नेचर अपराध का लिख दिया है, अपकृत्य का नहीं लिखा है। अब मैं एक बताऊंगा, दूसरा उसी के साथ बोलूंगा, आप लोग नोट्स बनाते रहिएगा। हाँ, अगर किसी को इस पे जो है शॉर्ट स्क्रीन लेना है तो ले लीजिए आप लोग, मैं हट जा रहा हूँ, ठीक। शॉर्ट स्क्रीन लेने के बाद जैसा कि अंतर में मैंने बताया है यहाँ पे, ठीक है, आप लोग इसको नोट करते रहिएगा, अपना संक्षिप्त नोट्स जो है यहाँ से तैयार करते रहिएगा। लिखा है सामान्यतया समाज को क्षति होती है, किसमें? अपराध में। अपराध में क्षति किसको होती है? सामान्यतया समाज को क्षति होती है, ठीक है, समाज भय में आ जाता है, इसीलिए तो परिशांति कायम रखने के लिए प्रतिभूति की वगैरह मांग की जाती है। तो ये सामान्यतया समाज को क्षति होती है, लेकिन अपकृत्य में सामान्यतया समाज को क्षति नहीं होती, व्यक्ति विशेष को होता है नुकसानी, ठीक। ये अंतर लिखेगा कि अपकृत्य में सामान्यतया समाज को नुकसानी ना होकर व्यक्ति विशेष प्रभावित होता है, जबकि अपकृत्य में सामान्यतया क्षति किसको होती है? समाज को होती है। दूसरा है अपराध में कि दंड का प्रावधान होता है। दंड के लिए जो अपराध है, अपराध तभी हम मानेंगे किसी कार्य को जब उसके लिए दंड का प्रावधान हो, और दंड का मतलब कि भारतीय दंड संहिता की धारा तिरपन में जो पांच प्रकार के दंड लिखे हैं उनमें से कोई एक दंड जरूर होना चाहिए। जबकि अपकृत्य के लिए दंड का प्रावधान नहीं होता है। क्या होता है, वहाँ पे क्षतिपूर्ति दिलाई जाती है, कंपनसेशन दिलवाया जाता है, प्रतिकर दिलवाया जाता है। जबकि अपराध में दंड का प्रावधान होता है। यहाँ कारावास या जुर्माना या मृत्युदंडादेश या आजीवन कारावास जैसे सजा हो सकती है। तीसरा है कार्रवाई राज्य द्वारा की जाती है। जाहिर सी बात है, अपराध जब कहीं होता है तो अगर वो कंप्लेंट केस नहीं है तो उसमें केस कैसे चलेगा, एफआईआर दर्ज होगी और केस में जो है जो विक्टिम होगा वो स्टेट गवर्नमेंट होगी, वही कार्रवाई करती है उसमें। तो वहाँ पे पार्टी अपराध में राज्य होती है, जबकि अपकृत्य में जो है पार्टी वो व्यक्ति विशेष होता है। अगला लिखा है दुराशय अनिवार्य तत्व है। जाहिर सी बात है अपराध के लिए जरूरी है कि मेंसरिया हो, मेंसरिया चाहे आशय हो और चाहे ज्ञान हो, दोनों में से एक होना जरूरी है, जैसा कि उस अपराध में उल्लिखित हो। ठीक, कुछ ऐसे भी अपराध हैं जो केवल दुराशय के आधार पर गठित होते हैं, कुछ ऐसे अपराध हैं जो केवल ज्ञान के आधार पर गठित होते हैं, कुछ ऐसे अपराध हैं जो दोनों में अल्टरनेट हैं, कुछ ऐसे अपराध हैं जिसमें आशय भी होना जरूरी है, ज्ञान भी होना जरूरी है। तो जैसा भी हो मेंसरिया का होना जरूरी है, लेकिन अपकृत्य में दुराशय का होना जरूरी नहीं होता है सामान्यतया। कुछ ऐसे अपराध मिल जाएंगे जिसमें अपकृत्य भी है तो अपकृत्य, लेकिन उसमें भी मेंसरिया मिलता है। अगला है कार्य का अपराध घोषित होना आवश्यक है, यानी कोई भी कार्य अपराध तभी माना जाएगा जब विधि में उसे स्पष्ट तौर से उल्लिखित किया गया हो, तभी वो अपराध है, अन्यथा अपराध नहीं माना जाएगा। लेकिन अपकृत्य के लिए नहीं कुछ लिखा है तो भी उसे अगर गलत है समाज में तो वो अपकृत्य के दायित्व में आ जाएगा, श्रेणी में आ जाएगा। अगला लिखा है लास्ट में कि सामान्यतः अपराध असमनीय होते हैं। जाहिर सी बात है, जो अपराध होता है उसमें समझौता नहीं होता है। कुछ एक ऐसे अपराध हैं जो लिस्टेड हैं, जिनकी सूची दी गई है, केवल उसी में समझौता हो सकता है, बाकी सभी अपराधों में नहीं। जबकि अपकृत्य में पार्टी जब चाहे तब आपस में समझौता कर ले, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, तो अपकृत्य समझौता योग्य होता है, यानी समनीय होता है। उसके बाद अपकृत्य एवं संविदा भंग में क्या अंतर है, यहाँ भी सिमिलरिटी मैंने चार पॉइंट लिखा है कि दोनों में ही व्यक्ति विशेष को क्षति होती है, जाहिर सी बात है, दोनों ही अपकृत्य हो या संविदा भंग हो, दोनों व्यक्ति विशेष को होती है। हाँ, एक चीज ध्यान रखिएगा, जब अपकृत्य का अंतर अपराध से किया जाता है तब उसके रूप रंग आकार थोड़े बदले दिखेंगे, और जब अपकृत्य का अंतर संविदा भंग से किया जाएगा तो वहां थोड़े रूप रंग आकार बदले जाएंगे। ठीक है, आप बिल्कुल नहीं कह सकते कि साहब यहाँ पे वो चीज़ नहीं था, यहाँ पे जो है आप कह रहे हैं कि इसमें मेंसरिया होना जरूरी है अपकृत्य में, और यहाँ अपराध से अंतर में आप कह रहे थे कि अपकृत्य में, में जो है मेंसरिया का होना जरूरी नहीं है। तो डिपेंड करता है कि किसकी तुलना किससे की जा रही है।
ठीक है, किसकी तुलना किससे की जा रही है। हो सकता है मेरी तुलना जिस व्यक्ति से किया जा रहा हो मैं उसकी तुलना में सांवला हूँ, लेकिन अगर मेरी तुलना किसी और दूसरे से किया जाने लगे तो हो सकता है मैं वहाँ गोरा बन जाऊँ। ठीक है, तो मेरे गोरेपन का और सांवलेपन का जो पैमाना है वो सामने वाले पे डिपेंड करता है कि वो कैसा है। ठीक है, वो बहुत ज़्यादा चटक है तो मैं सांवला हो सकता हूँ, वो हमसे भी नीचे डाउन में है तो वो हम ही गोरे हो सकते हैं उसकी तुलना में। तो डिपेंड करता है कि जब किसी व्यक्ति की तुलना जिस व्यक्ति से की जाती है, जिस संदर्भ में की जाती है, उस संदर्भ में उसका अर्थ दूसरा होता है। जब उसकी तुलना किसी दूसरे चीज़ से की जाने लगती है तब वहाँ उसका अर्थ बदल जाता है। ठीक, आइए फिर लिखा है यहाँ पे कि दोनों में ही उपचार क्षतिपूर्ति होती है। जाहिर सी बात है, वहाँ भी, भी उपचार क्षतिपूर्ति है, सिविल में भी उपचार क्षतिपूर्ति है। सबसे पहले आप लोग चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ठीक है, लाइक शेयर कमेंट करते रहिए और वीडियो को देखते रहिए, लेकिन सीरियल वाइज। तीसरा लिखा हुआ है कि दोनों ही सिविल दोष हैं। ठीक है, सिविल दोष है, कोई आपराधिक दायित्व नहीं बनता, किसी को जेल नहीं जाना है, दोनों में ही सिविल लायबिलिटी होती है, दोनों में ही कार्रवाई किसी व्यक्ति के द्वारा की जाती है। जाहिर सी बात है यहाँ केस सरकार के द्वारा नहीं चलाया जाता है, चाहे सिविल हो चाहे क्रिमिनल हो। ठीक, उसके बाद लिखा है ये जनवर्ग के प्रति होता है, यानी जो अपकृत है वो जनवर्ग के प्रति होता है, लेकिन संविदा व्यक्ति विशेष के प्रति होती है, जिससे संविदा हमारी होती है उसी से संविदा भंग होती है। ये विधि द्वारा नियत कर्तव्य है, ठीक है, लेकिन संविदा पक्षकारों के मध्य निर्धारित कर्तव्य होता है जो आपस में तय किए जाते हैं, वहाँ विधि द्वारा नियत नहीं होता है। और यहाँ क्षतिपूर्ति अनिर्धारित होती है। जब देखिए अंतर देखिए कि अपराध में, ठीक है, वो सॉरी अपकृत्य में क्षतिपूर्ति अनिर्धारित होती है, लेकिन सिविल मामलों में संविदा में क्षतिपूर्ति निर्धारित भी हो सकती है, जिसको हम लिक्विडेटेड, ठीक है, कंपनसेशन कहते हैं, परिनिर्धारित नुकसानी कहते हैं। और अगला लिखा है कुछ दशाओं में दुराशय का होना आवश्यक होता है, यानी जैसे कि अपकृत में भी कुछ दशाओं में दुराशय का होना जरूरी होता है, लेकिन संविदा में कोई मेंसरिया की जरूरत नहीं होती है। यानी अपकृत में जो है मेंसरिया का होना कुछ दशाओं में जरूरी होता है, लेकिन संविदा भंग में दुराशय का होना आवश्यक नहीं है। जैसे छल, छल अगर किया गया, विद्वेषपूर्ण कार्रवाई, यानी किसी को फर्जी आरोप में फंसाया गया, अगर सद्भाव में आप अननोन में हो गया है तब अपकृत्य नहीं बनेगा, लेकिन जानबूझ के फंसाए हैं तो वो अपराध भी है और आपका जो है यहाँ पे अपकृत्य भी किस श्रेणी में आ जाता है। जैसे आपने किसी को गोली मार दिया तो गोली मार दिया मेंसरिया भी था और वहाँ पे जो है अपकृत्य का भी दायित्व आपका बन जाएगा। तो इस तरह से आपने अपकृत्य एवं संविदा भंग में अंतर देख लिया। हाँ, हमारी जो है ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों क्लासें लगातार संचालित की जा रही हैं। अगर किसी बच्चे को ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करना है या ऑफलाइन क्लास ज्वाइन करना है तो इस संपर्क सूत्र पे वो कांटेक्ट करे, ठीक है, और ऑनलाइन या ऑफलाइन जैसी भी उसकी सुविधा के हिसाब से उचित हो उस ज्वाइन कर सकता है।
अब अगला है अपकृत्य एवं न्यास भंग में क्या अंतर है? अपकृत्य एवं न्यास भंग में क्या अंतर है? तो ध्यान दीजिए, न्यास भंग लगभग लगभग संविदा के सिमिलर होते हैं। तो जो सिमिलरिटी संविदा में होता है वही सिमिलरिटी न्यास भंग में होता है। जो अंतर संविदा में है वही अंतर न्यास भंग में भी होता है अपकृत्य से। लेकिन कुछ एक अंतर महत्वपूर्ण है, वो मैं बता दे रहा हूँ। वो ये है कि न्यास भंग में हमेशा जो है केस हिताधिकारी के द्वारा लाया जाता है और न्यास भंग हमेशा हिताधिकारियों के विरुद्ध होता है, जबकि अपकृत जन वर्ग के प्रति होता है। न्यास भंग हमेशा हिताधिकारियों के विरुद्ध होता है। अपकृत में केस कोई भी व्यक्ति ला सकता है, लेकिन न्यास भंग में केस हिताधिकारी के द्वारा यानी वाद हिताधिकारी के द्वारा लाया जाता है। तो इस तरह से अपकृत एवं न्यास भंग में दो प्रमुख अंतर हैं, ठीक है, दो मतलब डिफरेंस होता है, यानी संविदा भंग और वो अपकृत एवं संविदा भंग, अपकृत एवं न्यास भंग लगभग एक समान है। अंतर में केवल दो पॉइंट आ जाता है कि न्यास भंग जो होता है वो हिताधिकारियों के विरुद्ध होता है, ठीक है, जबकि अपकृत जन वर्ग के प्रति होता है, और न्यास भंग में कार्रवाई करने का अधिकार हिताधिकारियों को होता है, जबकि अपकृत में कार्रवाई करने का अधिकार किसी भी व्यक्ति को होता है जिसके प्रति वो हुआ है। तो इस तरह से आप लोगों ने देखा अपकृत्य एवं अपराध में क्या अंतर है, अपकृत्य एवं संविदा में क्या अंतर है, अपकृत्य एवं न्यास भंग में क्या अंतर है। इसी तरह से आप लोगों को और भी वीडियो इस पे मिलते रहेंगे। निरंतर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, लाइक शेयर कमेंट करते रहिए, आपको सारे वीडियो इसी पे इसी तरह से उपलब्ध होते रहेंगे।